अगले 21 डेज तक आपको ये करना जरूरी है, रेगुलरली करना है। और यहाँ पे ध्यान में रखना है कि आपको कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है और हर एक क्वेश्चन का आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन जल्दी से जल्दी समझना है, उससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, ठीक है। वरना अगर आप क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं कर पाओगे ना तो ऑटोमेटिक आप डिमोटिवेट हो जाओगे। लेकिन एक दो दिन बाद माइंड से ऑलमोस्ट निकल जाता है, ऑलमोस्ट भूल जाते हैं, ऐसा लगता है कि कुछ पढ़े ही नहीं है। फिजिक्स जो कि मैक्सिमम नीट एस्पिरेंट का वीक सब्जेक्ट है, लेकिन neet 2025 क्रैक करना है अगर तो फिजिक्स में अच्छा खासा स्कोर करना बहुत ज़्यादा जरूरी है। एक टाइम था जब मेरा भी फिजिक्स काफ़ी ज़्यादा वीक हुआ करता था, लेकिन मैंने सही स्ट्रेटेजी अप्लाई करके, सही तरीका अप्लाई करके फिजिक्स में इंप्रूव भी किया और अच्छा खासा स्कोर भी किया था। तो आप भी कैसे फिजिक्स में इंप्रूव कर सकते हो, मैंने क्या अप्लाई किया था वो सब कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ, ताकि आप नेक्स्ट सेवन मंथ्स में प्रिपरेशन करके फिजिक्स में अच्छा खासा स्कोर भी कर पाओ और नीट क्रैक भी कर पाओ। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। देखो, क्लास टेंथ इलेवन के टाइम फिजिक्स मेरा बहुत ही ज़्यादा वीक था, मतलब फिजिक्स देखने से ही लगता था कि यार ये मुझसे नहीं हो पाएगा, सब कुछ सर के ऊपर से जाता था। कभी कभी अगर कॉन्सेप्ट क्लियर भी होता था तो क्वेश्चंस मुझसे सॉल्व नहीं हो पाते थे, कभी कभी सॉल्व हो जाता था, मैक्सिमम टाइम सॉल्व ही नहीं हो पाता था। और ये मैक्सिमम स्टूडेंट जो है ये प्रॉब्लम फेस करता ही करता है। अब इसका सॉल्यूशन क्या है, मैंने क्या अप्लाई किया था। सबसे पहले ना मैंने ये चीज़ देखा था कि रीज़न क्या है, किस वजह से मेरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाता, कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर होता क्यों नहीं है। सबसे पहले ना मैंने रीज़न फाइंड आउट किया। रीज़न मेरा ये था कि बेसिक्स वाले जो चैप्टर्स थे वो मेरे अच्छे से क्लियर नहीं थे, बेसिक्स ही क्लियर नहीं था, जिस वजह से होता क्या था कि कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो जाते थे ऑलमोस्ट, बट बेसिक्स के वजह से क्वेश्चन मैं सॉल्व नहीं कर पाता था। तो मैंने क्या किया, बिल्कुल जीरो से, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट किया, step by step process follow किया, बेसिक्स बिल्कुल करने लगा, अच्छे से बेसिक्स को कंप्लीट किया, टाइम दिया अच्छा खासा बेसिक्स वाले चैप्टर्स में। फिर धीरे धीरे डे बाय डे मैं इंप्रूव करता गया और फिजिक्स के साथ मैं एडजस्ट हो गया। फिर फिजिक्स मुझे अच्छे से समझ में आने लगा। फिर day by day question solving का भी लेवल मैंने बढ़ाया। अब यही चीज़ आप कैसे अप्लाई कर सकते हो, चलो आपको मैं डिटेल वे से बताता हूँ। देखो, सबसे पहले बेसिक्स वाले चैप्टर्स जो भी है क्लास इलेवन से आपको अच्छे से क्लियर करना जरूरी है और जितने भी फॉर्मूलाज है सारे फॉर्मूलाज का ना आप लिस्ट बना लो, उसको रेगुलर बेसिस पे आपको रिवाइज करना जरूरी है। तो बेसिक्स वाले चैप्टर्स यानी कि बेसिक्स मैथ्स और वेक्टर आपको अच्छे से क्लियर कर लेना जरूरी है और उसी के साथ ये सारे चैप्टर्स आपको करना है। और जब भी ग्रेविटेशन करोगे, ग्रेविटेशन अच्छे से क्लियर करना जरूरी है, तभी आपको इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और करंट इलेक्ट्रिसिटी और अल्टरनेटिंग करंट अच्छे से समझ में आएगा। जितने भी लिंक्ड वाले चैप्टर्स हैं उन सबको अच्छे से करना है। हर एक चैप्टर को स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस से आपको समझना जरूरी है, तभी आपका फिजिक्स अच्छे से क्लियर हो पाएगा, क्वेश्चन सोल्व कर पाओगे। उसके बाद आपको करना क्या है, एक चीज का ध्यान में रखना है, जब भी लेक्चर देखोगे, लेक्चर देखने के बाद आपको जो सॉल्व एग्जाम्पल्स अच्छे से देखना जरूरी है। जितना भी टॉपिक आपने लेक्चर के थ्रू क्लियर किया उससे रिलेटेड आप सॉल्व एग्जाम्पल्स देखोगे। पहले इजी टाइप के एग्जाम्पल्स देखोगे, फिर डिफिकल्ट टाइप के, फिर मीडियम टाइप के। तो आपको सॉल्व एग्जाम्पल्स देखना है, उसका प्रोसेस अच्छे से समझना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया, अप्लाई कैसे हुआ, कैसे सॉल्व हुआ, ये वो आपको अच्छे से डिटेल वे से समझना है। अगले 21 डेज तक आपको ये करना जरूरी है, रेगुलरली करना है। आपको जरूरी नहीं है कि आपको डिफिकल्ट टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करना है या फिर ये सोचना नहीं है कि नीट एग्जाम आने वाला है कैसे करूँ क्या करूँ, ये नहीं सोचना है। आपको अभी इनिशियली ये सब प्रोसेस करना जरूरी है। फिर आपको जो है क्वेश्चन प्रैक्टिस करना स्टार्ट करना है। पहले आप सिंपल टाइप के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना स्टार्ट करोगे, यानी कि बिल्कुल ईजी टाइप के क्वेश्चंस को। जब तक आप ईजी टाइप के क्वेश्चन आराम से सॉल्व नहीं कर लेते तब तक आपको लेवल नहीं बढ़ाना है। फिर आप मीडियम टाइप के, फिर टफ टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट करोगे। और साथ ही साथ ना कॉन्सेप्ट अगर आपने एक बार क्लियर किया तो आपको दोबारा क्लियर करना है। इनिशियली आपको ये करना जरूरी है, एक बार में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होगा, दोबारा अच्छे से देखना है, फिर से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर करना है।
बेसिक्स वाले में आपको ज़्यादा टाइम देना जरूरी है। फिर उसी के साथ ना आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस और PYQs तो करना ही है, लेकिन जो क्वेश्चंस आपसे सॉल्व नहीं होता है उन सब क्वेश्चंस का आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन देखना है, उससे आपको समझना है। फिर उस क्वेश्चन से रिलेटेड आपको जो टॉपिक को भी अच्छे से समझना है और अच्छे से आपको उस क्वेश्चन का डिटेल एक्सप्लेनेशन समझना है। इसी के साथ ना एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगा। देखो NCERT पढ़ना तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा जरूरी है, आप सबको ही पढ़ते होंगे, लेकिन NCERT से रिलेटेड जब भी कोई क्वेश्चन सॉल्व करते हैं या फिर मॉक टेस्ट में क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हैं, अक्सर बहुत सारे क्वेश्चन में गलती करते ही हैं। लेकिन क्या हो कि अब तक आपने जितने भी क्वेश्चन में गलतियाँ किया है वो आपको NCERT में हाईलाइट किया मिल जाए तो कितना बेटर होगा ना, खुद से भी कर सकते हो। लेकिन NEETprep Essential के NCERT Abhyas Batch में एक अमेजिंग फीचर लॉन्च किया गया है जो कि है इनकरेक्ट क्वेश्चंस मार्क्ड NCERT, जिसमें जो है तीनों सब्जेक्ट से रिलेटेड यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से रिलेटेड आज तक तुमने जितने भी क्वेश्चन प्रैक्टिस किया है Abhyas Batch से या फिर आगे जितने भी क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हो वो सब कुछ जो है NCERT में ऑटोमेटिकली पिंक लाइन से हाईलाइट हो जाएगा। ना सिर्फ ये, उन पिंक लाइन को टच करके आप जो है जितने भी क्वेश्चन गलत किए हो उनको रीअटेम्प्ट भी कर सकते हो और जितने भी रीअटेम्प्ट क्वेश्चन आपने किया उन सारे क्वेश्चंस का जो आपको detail video, audio, text solutions भी मिल जाएगा। इससे आपके प्रिपरेशन जर्नी जो है और भी ईजी होने वाला है। NCERT Abhyas Batch में सिर्फ ये एक फीचर नहीं है, इसी के साथ और भी बहुत सारे फीचर्स मिल जाएगा। लाइक NCERT के हर एक पेज से रिलेटेड क्वेश्चंस मिल जाएगा। लाइक आपने आज 10 पेज कंप्लीट किया, उससे रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है, ऐप को ओपन करके उन पेजेस को सेलेक्ट करके क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। उसी के साथ लास्ट 25 ईयर्स का PYQ मार्क किया हुआ NCERT मिल जाएगा, यानी कि NCERT के किस पेज से किस टॉपिक से कौन से लाइन से क्वेश्चन आ चुका है वो आपको हाईलाइट किया मिल जाएगा, उसको टच करके आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो और हर एक क्वेश्चन का डिटेल सॉल्यूशन तो मिलेगा ही। बट जब कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे उसको सॉल्व करने के लिए हिंट भी मिल जाएगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप बुक मार्क करके भी रख सकते हो। और साथ ही साथ लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग आपको जो है हर टाइप के क्वेश्चन मिल जाएगा। लाइक असर्शन रीजनिंग टाइप के क्वेश्चन हो गया, diagram based, statement based, labelling type, match type, sequencing type, graph interpretation type, PYQ type के क्वेश्चन मिल जाएगा, ताकि आप हर तरफ से प्रिपेयर हो पाओ। और अभी अगर इस बैच को ज्वाइन करते हो तो आपको जो अभ्यास एसेंशियल भी मिल जाएगा, जिसमें आपको हर एक चैप्टर से रिलेटेड 75 से लेकर 100 हाई यील्ड क्वेश्चंस मिल जाएगा पेज वाइज मैनर में। और साथ ही साथ NCERT के एग्जाम्पल्स, इंटेक्स क्वेश्चन और एग्जाम्पल के क्वेश्चन जो है यहाँ पे एमसीक्यू फॉर्मेट में मिल जाएगा। और 2019 से लेकर 2024 के आपको जो हर एक क्वेश्चन पेपर मिल जाएगा, इवन गंगानगर और मणिपुर वाले भी मिल जाएगा। तो NCERT Abhyas Batch के साथ ये तो कंप्लीमेंट्री मिलेगा ही, साथ ही साथ आपको AR power up course, page wise flash cards, incorrect mark NCERT और PYQ mark NCERT आपको जो कंप्लीमेंट्री मिलेगा ही। तो इस बैच को अगर अभी ज्वाइन करना चाहते हो टू ट्रिपल नाइन रुपीज देके ज्वाइन कर सकते हो, या फिर अगर आप कॉम्बो पैक लेना चाहते हो यानी कि NCERT Abhyas Batch के साथ बुक्स का पैकेज लेना चाहते हो तो आप फोर ट्रिपल नाइन रुपीज देके ज्वाइन कर सकते हो। तो नीट के लिए सीरियस हो, टाइम बचाना है, नीट क्रैक करना है तो इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आपको मंथ वाइज कैसे करना है, देखो फर्स्ट मंथ में आपको 4 से 5 चैप्टर ही करना है, बिल्कुल बेसिक्स वाले चैप्टर ही करना है, बट डिटेल वैसे हर एक लाइन हर एक पॉइंट को अच्छे से समझना जरूरी है, ठीक है। चाहो तो आप इन सब चैप्टर्स को कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास टाइम ज़्यादा बचता है तो आप मॉडर्न फिजिक्स को भी कर सकते हो। मॉडर्न फिजिक्स इजी टाइप का है तो आराम से कर लोगे, उससे आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, ठीक है। नेक्स्ट चीज ये भी ध्यान रखना है कि आपको जो इंप्रूव स्टेप बाय स्टेप ही करना है, ठीक है। सेकंड और थर्ड मंथ की अगर मैं बात करूँ तो अगर आप नॉर्मली पढ़ रहे हो यानी कि तीनों सब्जेक्ट को बैलेंस करके लेके चल रहे हो तो आप 10 से 11 चैप्टर कर सकते हो, या फिर अगर आप मेरे स्ट्रेटेजी के अकॉर्डिंग कर रहे हो तो आप 8 से 9 चैप्टर्स कर सकते हो। मेरा स्ट्रेटेजी वाला वीडियो नहीं देखे हो तो जाके देख सकते हो। अब सेकंड और थर्ड मंथ में इन सब चैप्टर्स को तो आपको करना ही है, साथ ही साथ आप कुछ और एक्स्ट्रा चैप्टर्स भी कर सकते हो या फिर कुछ कम भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं।
आप फिजिक्स के साथ ऑटोमेटिकली अगले तीन महीने में आराम से एडजस्ट हो जाओगे, फिर बाकी के चैप्टर्स आराम से आप स्पीड से कर सकते हो। फोर्थ और फिफ्थ मंथ में आपको जो है दस से बारह चैप्टर्स करना है और सिक्स मंथ में आपको जो फोर टू फाइव चैप्टर्स करना है और सेवन्थ मंथ में आपको जो रिवीजन करना अच्छे से स्टार्ट करना है। बट उससे पहले भी जितने भी चैप्टर्स आप कंप्लीट करोगे रेगुलर बेसिस पे उसको आपको रिवाइज करते जाना है। अब रिवीजन कैसे करना आगे बात करता हूँ, उससे पहले स्टडी का अप्रोच क्या रहना चाहिए उसके बारे में बात करता हूँ। देखो जब भी लेक्चर देखोगे, लेक्चर के साथ साथ आप नोट्स अपने सामने रख लेना, अगर आपको नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं कोचिंग की तरफ से या फिर पहले से अगर आपके पास नोट्स हैं। अगर नहीं है तो उसके लिए आप बुलेट पॉइंट्स भी लिख सकते हो लेक्चर देखने के दौरान, ताकि आप बाद में नोट्स बना सको। अब लेक्चर जब भी देखोगे कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पे आपका मैक्सिमम फोकस होना चाहिए, कॉन्सेप्ट आपका अच्छे से क्लियर हो, इस बात का ध्यान में रखना है। अब उसके बाद जो आप सॉल्व एग्जाम्पल्स देखोगे, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया, उसका अच्छे से प्रोसेस समझना है। फिर उसके बाद जो आपको क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है। क्वेश्चन प्रैक्टिस अगर नहीं होता है, जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन देख के समझना है। साथ ही साथ आपको PYQs अभी जो है इनिशियली PYQs आपको सॉल्व नहीं करना है, उसका सॉल्यूशन देख के समझने की कोशिश करना है। जैसे आप फिजिक्स में एडजस्ट हो जाओगे ट्वेंटी वन डेज के बाद, फिर जो आप PYQs सॉल्व करना स्टार्ट कर सकते हो। इनिशियली आपको जो क्वेश्चंस का लेवल स्टेप बाय स्टेप ही बढ़ाना है, वरना अगर आप क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं कर पाओगे ना तो ऑटोमेटिक आप डिमोटिवेट हो जाओगे। नेक्स्ट रिवीजन के लिए आप डिटेल नोट्स पढ़ सकते हो, डिटेल नोट्स के थ्रू आप अच्छे से टॉपिक को क्लियर कर सकते हो इनिशियली। फिर उसके बाद जो सोने से पहले दस से पंद्रह मिनट देके रेगुलर बेसिस पे आप रिवाइज कर सकते हो फिजिक्स को, ताकि आप आज जो भी पढ़े उसको अच्छे से रिवाइज करके आप उसको भूलो नहीं, ठीक है। अब यहाँ पे मैक्सिमम स्टूडेंट जो प्रॉब्लम फेस करेगा, जो कि अक्सर स्टूडेंट करता ही है, यानी कि आज जो पढ़े, जो टॉपिक पढ़ा गया वो कल तक तो अच्छे से माइंड में रहता है, लेकिन एक दो दिन बाद माइंड से ऑलमोस्ट निकल जाता है, ऑलमोस्ट भूल जाते हैं, ऐसा लगता है कि कुछ पढ़े ही नहीं है। तो ऐसा अगर होता है तो आपको सिंपली रिवीजन सही से करना जरूरी है, रेगुलर करना है। इसके लिए आप एक्टिव रिवीजन टेक्निक को फॉलो कर सकते हो, यानी कि क्वेश्चन प्रैक्टिस के थ्रू आप रिवाइज कर सकते हो। लेट्स सपोज दो दिन पहले आपने कोई टॉपिक पढ़ा था, उसको आप सिंपली रिवाइज कैसे करोगे, इसके लिए आप जो क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो, उससे रिलेटेड, उस टॉपिक से रिलेटेड दस से पंद्रह क्वेश्चन उठा लोगे। जो क्वेश्चन सॉल्व हो पाता है ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पा रहा है उन सब क्वेश्चन से रिलेटेड टॉपिक को अच्छे से आपको रिवाइज करना है और उन सब क्वेश्चंस का डिटेल एक्सप्लेनेशन आपको अच्छे से समझना है। इससे क्या होगा कि जो टॉपिक आप भूल चुके हो उन्हीं सब टॉपिक को आप दोबारा रिवाइज करोगे, यानी कि इससे क्या होगा कि आपका रिवाइज भी हो रहा है, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी हो रहा है। और साथ ही साथ रेगुलर बेसिस पे फ्लैश कार्ड्स के थ्रू भी रिवाइज कर सकते हो और शॉर्ट नोट्स के थ्रू भी रिवाइज कर सकते हो। फ्लैश कार्ड चाहो तो आप मुझसे भी बाय कर सकते हो, इसके लिए आप टेलीग्राम चैनल पे मुझे मैसेज कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से आपको मैनेज करना है। अगर फिजिक्स में आप अच्छा खासा स्कोर करना चाहते हो, बिल्कुल जीरो लेवल पे हो या फिर बहुत ज़्यादा वीक है, फिजिक्स समझ में नहीं आता है, तो इसको फॉलो कर सकते हो। नीट से रिलेटेड और वीडियो मेरे चैनल पे मिल जाएगा। टाइम टेबल वाला वीडियो में मैंने बता रखा है कि कब रिवाइज करना है, उसको जाके देख सकते हो। तो बस मुझे आपको ये बतानी थी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you.